श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। महाशिवरात्रि पर बाल कैसे धोएं, जैसे कि इस दिन इससे पहले शुक्रवार के दिन तो महाशिवरात्रि हो रही है, परंतु उससे पहले एक दिन पहले गुरुवार हो रहा है, तो बाल धोने का कैसे रहेगा नियम, क्या विधान है, मासिक धर्म में व्रत कैसे करें, यही वीडियो में जानेंगे। और साथ ही गर्भवती महिलाएं कैसे इस व्रत को करें, पूरी जानकारी इस वीडियो में लेंगे। दो व्रत एक साथ कैसे करने हैं, इसका भी नियम वीडियो में लेंगे, तो ध्यान से वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। जैसे कि इस बार शुक्रवार 8 मार्च के दिन महाशिवरात्रि का पावन पर्व हो रहा है, जो कि भाग्य की रेखाओं को प्रबल करने के लिए है, दुख दरिद्रता का नाश करने के लिए है। तो आप सभी को आवश्यक रूप से जीवन में सब कुछ प्राप्त करने के लिए, महादेव की दिव्य ऊर्जाओं को ग्रहण करने के लिए यह महाशिवरात्रि का व्रत धारण करना चाहिए। अगर आप सभी प्रदोष का व्रत, जो कि हर माह प्रत्येक महीने की त्रयोदशी तिथि को आने वाला एक महाव्रत है, जो कि महादेव को समर्पित सुंदर तिथि है, अगर उस व्रत को भी आप शुरू करना चाहते हैं तो आप सभी आवश्यक रूप से प्रदोष का भी व्रत धारण कर सकते हैं, बहुत शुभ फलों की प्राप्ति रहेगी। ठीक है, यह बात हो गई। प्रथम बार आप व्रत शुरू करना चाहते हैं तो प्रदोष का व्रत शुरू करें। अब इसमें प्रश्न आ रहे हैं कि ये हमें दीदी अगर दो व्रत एक साथ पढ़ रहे हैं तो कैसे व्रत के नियमों का पालन करें। तो इसमें ज़्यादा संशय की स्थिति नहीं है, कोई सोचने का यह विषय है ही नहीं। दोनों व्रत महादेव को समर्पित हैं, दोनों व्रत में एक ही देवता की पूजा होती है। साथ ही दोनों व्रत के महाशिवरात्रि और प्रदोष व्रत के नियम एक जैसे ही हैं। ऐसी स्थिति में व्रत करने में कोई दिक्कत नहीं है। सिर्फ प्रदोष काल में इसका जो प्रदोष का व्रत होता है, जो सूर्य अस्त के आसपास के समय का जो है विशेष पूजन महादेव का किया जाता है, तो उसी विधान से आप करें। शिवरात्रि की व्रत की कथा भी सुने, महाशिवरात्रि की व्रत की कथा भी सुने और संकल्प लेंगे तो दोनों व्रत के संकल्प लेंगे तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, दोनों व्रत कर सकते हैं। दोनों व्रतों में फलाहार ले सकते हैं, चाय पानी फल इत्यादि ग्रहण कर सकते हैं, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। प्रदोष व्रत में शाम को भोजन कर लिया जाता है, परंतु महाशिवरात्रि व्रत में रात्रि और दिन व्रत कर कर दूसरे दिन जो है पारण किया जाता है। तो ऐसी स्थिति में आप सभी जो है इस दिन महाशिवरात्रि का भी भाव करें, प्रदोष का भी भाव करें और सिर्फ रात्रि और दिन दोनों समय जो है फलाहार ही ग्रहण करें और दूसरे दिन व्रत कर लें और महादेव की पूजा आपको करनी ही है। इस तरह से आप सभी जो है दोनों व्रतों को एक साथ कर सकती हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं। महाशिवरात्रि का तो व्रत साल भर में ही आता है एक बार, जो कि अपने आप में अद्भुत होता है, परंतु प्रदोष का व्रत जो है हर महीने आता है। अगर आप शुरू करना चाहते हैं तो विशेष इच्छाओं की पूर्ति के लिए प्रदोष का व्रत शुरू कर सकते हैं। प्रदोष का व्रत कितना करने चाहिए, किस स्वरूप में करने चाहिए, उद्यापन तक का नियम पहले ही चैनल पर वीडियो के माध्यम से दिया गया है। अगर आपको वह प्राप्त नहीं हो पाया है तो आप सभी उस व्रत को, उस वीडियो को कहेंगे तो मैं उसे कम्युनिटी में दे दूंगी या आपको जो है लिंक प्रोवाइड करवा दूंगी, कमेंट्स में पिन कर दूंगी, तो आप उसे ज़रूर से देख लीजिएगा, ठीक है। प्रदोष व्रत कठिन नहीं है, सरल व्रत होता है, सब सुख प्रदान करने में सहायक होता है। तो हमने बात कर ली यहाँ तक कि अब आप सभी इस दिन कैसे व्रत जो है करें तो बाल धोएं। जैसे कि कहा जाता है व्रत के दिन बाल नहीं धोने चाहिए, परंतु व्रत के दिन बाल क्यों नहीं धोने चाहिए, इसके पीछे शास्त्र यह नियम कहता है कि आजकल साबुन, शैम्पू या जो भी हम जो है बाल धोने में सामग्री प्रयोग में लेते हैं उनमें केमिकल होता है। केमिकल जो है वह कई तरह के अपशिष्ट द्रव्यों से बनते हैं, जिस कारण से हमारा व्रत खंडित हो जाता है, इसलिए व्रत में बाल धोने की मनाही होती है। ऐसी स्थिति में एक दिन पहले शुक्रवार को व्रत है तो आप गुरुवार को कैसे व्रत बाल धोए, तो आप सभी गुरुवार के दिन बाल नहीं धोएं, आप जो है बुधवार के दिन बाल धो लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। आप जो है शुक्रवार जिस दिन जो व्रत है अर्थात महाशिवरात्रि का व्रत है उस दिन बाल धो सकते हैं, परंतु साबुन प्रयोग में ना लें, इस बात का ध्यान रखें। बाल धोने में बुराई नहीं है, साबुन प्रयोग में लेने में बुराई है, तो आप साबुन का प्रयोग ना करें। अगर मन नहीं मानता है, आप बाल नहीं धोना चाहते हैं, तो आप सभी जो है भगवान जी से भूल चूक क्षमा प्रार्थी होते हुए आप जो है महाशिवरात्रि के पावन पर्व की व्रत की तैयारी कर रहे हैं तो आप उजाला होने से पहले पहले बाल धो लेंगे तो शुक्रवार के दिन व्रत के दिन बाल धोने का दोष आपको नहीं लगेगा। इस बात का ध्यान रखें। व्रत के दिन बाल धो सकते हैं, परंतु उजाला होने से पहले पहले आप सभी बाल धो लीजिएगा। तो इस नियम का भी ध्यान रखकर आप अपनी व्रत को परिपूर्ण कर सकते हैं। कच्चा दूध मिलाकर एक चुटकी स्नान करने से जल के पानी में बाल धोने के दोष को जो है कम किया जा सकता है। ऐसे में कोई दिक्कत की बात नहीं है। पर आप सभी इस बात का ध्यान रखें, व्रत के दिन अगर आप बाल धो रहे हैं तो आवश्यक रूप से साबुन शैम्पू का प्रयोग किसी भी अवस्था में ना करें, ठीक है। खाली जो है जल से ही, पानी से ही बाल को धोइएगा, ठीक है। यह बात हो गई क्लियर। कोई प्रश्न हो पूछ लीजिएगा, आपका अपना चैनल है। गर्भवती महिलाएं कैसे इस व्रत को करें, शास्त्र प्रमाण कहता है, अगर स्वामी विवेकानंद की जो माता हैं और सभी जो प्रभु भक्त हैं जो जानते हैं कि उन्होंने गर्भ अवस्था में महादेव के सुंदर नाम मंत्रों का स्मरण किया था, महादेव को पूजा था, महादेव की पूजा की थी, तो उन्हें महादेव जैसी सुंदर और सर्वगुण संपन्न संतान प्राप्त हुई थी। तो जो गर्भवती महिला है वह भी बा जो है महाशिवरात्रि की पूजा कर सकती हैं। और साथ ही आप सभी आवश्यक रूप से व्रत करें, महादेव का पूजन करें, पार्थिव शिवलिंग का पूजन करें, कोई दिक्कत की बात नहीं है। परंतु आप सभी जो है अपने स्वास्थ्य की परेशानी को देखते हुए सिर्फ जो है आप सभी पूजा पाठ कर कर पूर्ण रूप से फलाहार कर कर जल इत्यादि ग्रहण कर कर ही व्रत कीजिएगा, ठीक है। अन्न का आपसे त्याग नहीं होता है तो आप जो है एक समय एक पहर की पूजा कर कर जो है जैसे 12 बजे बाद आप सभी अपने व्रत को खोलकर अन्न भी ग्रहण कर सकती हैं। देखिए समय परिस्थिति अनुसार चीज़ें बदलती हैं तो व्रत के नियम भी गर्भवती महिलाओं के लिए अलग हैं, तो इन चीज़ों का ध्यान रखिए, आपको पूरा फल मिलेगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। मासिक धर्म में व्रत कैसे करें, इससे संबंधित मैंने एक पूरा विस्तार से वीडियो पहले ही आप सभी को दे दिया है, कृपया उस वीडियो को देखकर अपना जीवन सार्थक करें। फिर भी मैं दोबारा से आप सभी को बता देती हूँ कि मासिक धर्म में आप सभी व्रत कर सकती हैं, परंतु भगवान को आपको स्पर्श नहीं करना है, इस बात का ध्यान रखें। व्रत करने में कोई दोष नहीं है, मंत्र जाप कर सकते हैं, शिव महापुराण कथा सुन सकते हैं, मानसिक पूजा कर सकते हैं, परंतु भगवान को स्पर्श नहीं कर सकते हैं। आप सभी पाँच दिन से चार दिन पूर्ण हो जाने के बाद अगर रक्त स्राव नहीं हो रहा हो तो पांचवें दिन से बाल धोकर भगवान जी की पूजा कर सकते हैं महादेव की, नहीं तो छठे दिन से आप सभी जो है महादेव की पूजा करने के योग्य है। इससे ज़्यादा चीज़ें आप सभी अपने क्षेत्र के अनुसार पीज लीजिए, पूछ लीजिएगा, निश्चित ही आपको उचित जानकारी मिलेगी। जो शास्त्र वर्णन बातें हैं वही मैंने आप सभी को बताई हैं। जो चीज़ आपको समझ में ना आए ना, आप अपने कमेंट्स के द्वारा पूछ लीजिएगा, सभी सवालों के जवाब आप प्राप्त करेंगे। चैनल पर निरंतर रूप से जो महाशिवरात्रि व्रत से संबंधित मेरे सभी तीनों चैनलों पर वीडियोस आ रही हैं, उन चैनलों को देखकर अपना जीवन सार्थक करें। महाशिवरात्रि का व्रत सबसे सुंदर है, सबसे श्रेष्ठ है और सबसे उत्तम व्रतों में से एक जाना जाता है। महाशिवरात्रि के दिन किया गया कोई भी पूजन पाठ कभी व्यर्थ नहीं जाता, किसी न किसी स्वरूप में इसका फल मिलता ही है। महादेव को दूध, दही, घी, शक्कर, शहद से पंचामृत से अभिषेक कराएं, महादेव की सुंदर स्वरूप में पूजा करें, आराधना करें और महादेव का सुंदर स्वरूप जो है इस दिन माँ पार्वती के दिन के लिए जो है विवाह के गठबंधन के स्वरूप में जाना जाता है। माँ पार्वती और महादेव का इस दिन विवाह हुआ था। इस दिन जितना हो सके प्रभु भक्ति में आपको अपना समय व्यतीत करना है और खूब सुंदर जो है शिव भक्ति में अपने आप को जो है लगाना है। इस तरह से यह जानकारी है। वीडियो उचित उपयोगी रहते हैं तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।